हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 37 करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट 26 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन। देखिए क्या कहा गया वर्कशीट में, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में सही विकल्प का चयन करें। हम इस चैप्टर को बहुत अच्छे से कर चुके हैं, अब हम रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे साथ साथ आप भी मुझे आंसर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर वन, आहार नाल और संबंधित ग्रंथियां मिलकर डैश का निर्माण करती है। जैसे कि ये आहार नाल है, एक सेकंड, जैसे कि ये आहार नाल है और ये सब ग्रंथियां ये मिलकर किसका निर्माण कर रही है बेटा? ये कर रही है पाचन तंत्र का निर्माण, ठीक है। लाला रस लार मंड को डैश में परिवर्तित कर देता है। लाला रस मतलब लार, जो हमारी मुंह के अंदर लार होती है वो मंड को मतलब स्टार्च को किसमें परिवर्तित कर देता है? शर्करा में। किसमें परिवर्तित कर देता है? शर्करा में। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। देखो क्या कहा गया प्रश्न नंबर तीन में, हमें क्या करना है? मिलान करना है। तो आइए करते हैं मिलान। देखो दूध के दांत, दूध के दांत क्या होते हैं? दांतों का प्रथम सेट। सबसे पहले जो दांत आते हैं हम उन्हें क्या कहते हैं? दूध के दांत। उसके बाद ग्रसिका, ग्रसिका क्या है? मुख गुहिका, जो हमारा माउथ है और हमारे स्टमक, हमारे अमाशय को जो जोड़ता है उसे हम क्या कहते हैं? ग्रसिका। तो ये हो जाएगा नंबर टू में, ठीक है। उसके बाद नंबर थ्री में देखते हैं हम क्या है, रसांकुर। रसांकुर क्या होते हैं बताओ, सोचो, मैंने बताया है रसांकुर उंगली के जैसे क्या होते हैं? उभार होते हैं, जिन्हें हम रसांकुर कहते हैं। उंगली के जैसे उभार होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं? रसांकुर कहते हैं, ठीक है। उसके बाद नंबर फोर पे जीभ। जीभ क्या है? एक मांसल पेशी अंग है। क्या है? एक मांस से भरा हुआ पेशी अंग है। तो नंबर फोर यहाँ पर आ जाएगा। और सबसे लास्ट फाइव पित्ताशय। पित्ताशय क्या करता है? पित्त रस का संग्रहण। पित्ताशय क्या करता है? पित्त रस का संग्रहण। तो ये नंबर पाँच हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा ध्यान से और सावधानी से और याद करने के साथ साथ आप इसे करेंगे। तो ये हमारा होता है जो सेकंड थर्ड क्वेश्चन है जहाँ पे मैचिंग करनी थी। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखो क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, अनुच्छेद पढ़ने के पश्चात दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यकृत गहरे लाल भूरे रंग की ग्रंथि है जो उदर के ऊपरी भाग में दाहिनी ओर स्थित होती है। ध्यान से सुनो, जैसे कि ये हमारा आमाशय होगा, ठीक है। ये इतना शायद आपको डायग्राम अभी थोड़ा बहुत याद होगा ना, इस तरह का हमने डायग्राम बनाया था। तो देखो क्या करा जा रहा है, यकृत गहरे लाल भूरे रंग की, कैसे गहरे लाल भूरे रंग की एक ग्रंथि होती है जो उदर के ऊपरी भाग के दाहिनी ओर यहाँ पर स्थित होती है, ठीक है। ये ध्यान रखेंगे आप। और यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। यह क्या होती है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। यह पित्त रस का स्राव करती है। ये क्या करती है? यहाँ से देखो क्या करता है, ये देखो समझाती हूँ। जैसे कि ये है, मान लो इस तरह से होता है, हम चलो रफी डायग्राम बना रहे हैं। ये हो गया हमारा यकृत, ठीक है। ये क्या करते हैं, यहाँ से पित्त रस का स्राव करते हैं। ये ध्यान से समझना बेटा इसको, यहाँ से क्या करती है, पित्त रस का स्राव करती है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक थैली में संग्रहित होता है जिसे पित्ताशय कहते हैं, और यहाँ पे एक थैली होती है जिसे पित्ताशय कहा जाता है। ये यकृत है, ठीक है, और ये पित्ताशय जहाँ से ये रिलीज हो रहा है ये यहाँ पे स्टोर हो जाता है, ठीक है। अभी के लिए इतना ही समझो। यह पित्त रस का स्रावित करती है जो एक थैली में संग्रहित होता है जिसे पित्ताशय कहते हैं। पित्त रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो पित्त रस क्या कहता है, बाइल जूस कहते हैं इसको। पित्त रस क्या करता है, वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं जिन्हें हमें सोल्व करते हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, हमारे शरीर में यकृत कहाँ स्थित है। तो देखो ये दिया गया आंसर यहाँ पे, इसको फर्स्ट कह देते हैं हम क्वेश्चन, इसको सेकंड कह देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन, यकृत गहरे लाल भूरे रंग की ग्रंथि है जो उदर के ऊपरी भाग के दाहिनी ओर स्थित होता है, और यह ये भी लिख सकते हैं सबसे बड़ी ग्रंथि है। तो नंबर वन आंसर। टू, पित्त रस का क्या कार्य है, तो आंसर नंबर टू यहाँ से आ जाएगा। पित्त रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, तो ये हो जाएगा इसका आंसर नंबर टू। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। उचित विकल्प का चयन करके रिक्त स्थान को भरो। क्षुद्रांत मतलब कि छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट सरल शर्करा को ग्लूकोज में बदल देता है। किसमें बदल देता है, तो पहले में क्या आ जाएगा, ग्लूकोज, ठीक है। और प्रोटीन को, जो देखो छोटी आंत में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट तो है किसमें बदल जाता है, ग्लूकोज में बदल जाता है, जो सरल शर्करा है ग्लूकोज में बदल जाता है। और प्रोटीन एमिनो अम्ल में, प्रोटीन किसमें बदल जाता है, अमीनो अम्ल में, ठीक है। तो प्रोटीन किसमें बदल जाता है, अमीनो अम्ल में में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है स्टूडेंट, समझ में आया। पहले में क्या आ जाएगा, ग्लूकोज, दूसरे में अमीनो अम्ल। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.